नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है shivay astrologer में। हमारी जो चर्चाएँ चल रही है वो चल रही है KP astrology के ऊपर। हमने अब तक जो है वो इस सीरीज के अंदर 12 वीडियो बनाए हैं और ये इस सीरीज का 13वां वीडियो है। इस वीडियो इस वीडियो में हम 4th house के ऊपर चर्चा करेंगे। इससे पहले वाले जो वीडियोस हैं लग्न के ऊपर, सेकेंड हाउस, थर्ड हाउस और 4th house का हमने एजुकेशन के ऊपर भी एक वीडियो बनाया है। वो सारे के सारे जो वीडियो है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे उसके लिंक, और हमारे इस यूट्यूब चैनल पे आपको उनके लिंक भी मिल जाएंगे। साथ में फलादेश कैसे करें, नवमांश कुंडली, दसमांश कुंडली, सप्तमांश कुंडली, हर तरह की कुंडलियों के ऊपर विश्लेषण किए हुए और जन्म कुंडली फलादेश कैसे करते हैं वो सारी जो चीजें हैं वो आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल पे मिल जाएंगे। तो हमारा यूट्यूब चैनल जो है वो सब्सक्राइब जरूर करें। तो हम जो चर्चा कर रहे हैं वो कर रहे हैं 4th house के ऊपर, यानी कि property और आपका जो संपत्ति कैसे ली जाए, कैसे बेची जाए। बहुत सारे लोग जो हैं वो जमीनें लेते हैं, जमीनें बेचते हैं, कुछ लोग जो हैं घर बनाते हैं। और आजकल के परिप्रेक्ष्य में कोई भी एक साधारण व्यक्ति जो है वो यही चाहता है कि भाई मेरा अपना मकान हो, और होना भी चाहिए। ईश्वर जो है हर व्यक्ति को ये सपना पूरा करे। इसके लिए हमारी जन्म कुंडली में किस तरह के संयोग होने चाहिए, कौन-कौन से ग्रह हैं और कौन-कौन सी दशाएं हैं, सब चीजें हमें देखनी पड़ती हैं। ऐसे ही नहीं है कि हमने देखा कि भाई जैसे अपने कई सारे वीडियोस देखते हो, किताबों में देखते हो, तो लोग सीधा ही कहते हैं भाई आप अपने 4th house के कस्पल सब लॉर्ड को देख लीजिए, वो अगर 4, 11 और 12 जैसे घरों को दिखा रहा है तो आप property लेंगे, 3, 5 और 10 घरों को दिखा रहा है तो property बेचेंगे। लेकिन ऐसे नहीं होता है। इसको आपको पूर्ण रूप से समझना पड़ेगा कि इस प्रिंसिपल को हम कैसे लगाएं। मैं जब वीडियो बनाता हूं तो मेरा वीडियो बनाने का तात्पर्य सिर्फ इतना ही नहीं होता कि भाई वीडियो बना के हम अपना व्यूज बढ़ाएं। हम चाहते हैं कि भाई आपको जो है वो पूर्ण रूप से इसके सारे के सारे तार्किक अर्थ समझ में आए, साथ में जो है मेरे एक्सपीरियंस के द्वारा, क्योंकि आप हमेशा याद रखिए कि आपने जो सीखा है वो गलत नहीं है, लेकिन उस सीखने के बाद आपको जब कुंडली पे अप्लाई करोगे तो उसमें आपको एक्सपीरियंस की जरूरत पड़ेगी और आपके अंदर रहने वाली उस ओरा की जरूरत पड़ेगी, जो ओरा आपको जो है इंट्यूशन पावर देती है, आपके नवम घर से आने वाली, पंचम घर से आने वाली, आपके पुत्रों से, आपके पितरों से, और आपकी जो स्मरण शक्ति है एक्सपीरियंस से आने वाली जो ओरा है उससे। तो आप क्या करें फलादेश, किस तरह से फलादेश करें, तो आप शुरू से हर चीज को लेके चलें। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं ग्रहों की। जब जन्म कुंडली का आकलन होता है तो कालपुरुष की जन्म कुंडली बनाई जाती है। तो जो चतुर्थ घर है उसके अंदर हमारी property के सारे के सारे जो फलादेश हैं वो होते हैं कि property लेना है, किस तरह से लेना है।
अब कई बार जो है property में दो चीजें होती है, एक तो हम जमीन घर लेते हैं बनाते हैं, एक होता है कि हम गाड़ियां ले रहे हैं, गाड़ियों का व्यापार भी करते हैं, तो वो भी एक property संबंधित आ जाएगी। भाई घर जमीन गाड़ी, तो वो भी property संबंधित। जब हम गाड़ी का काम करेंगे तो उसमें हम क्या कर सकते हैं कि चौथा घर जो है उसके साथ सातवें घर को भी जोड़ेंगे और उसमें आप शुक्र को भी जोड़ोगे और जो चतुष्पाद राशियां हैं, चार पैरों वाली राशियां, उनको भी आकलन में लोगे। और जब हम घर और property की बात करते हैं, संपत्ति का, क्रय विक्रय का, तब हमें क्या करना पड़ता है कि यहां पे हमें देखना पड़ता है कि मंगल, भूमिपुत्र मंगल जो जमीन का कारक है, कि हमें कुछ भी property बनाने के लिए कुछ जमीन चाहिए, चाहे वो 100 गज का प्लॉट हो चाहे 500 गज का प्लॉट हो, तो वो जमीन क्या है, मंगल है। और उसके ऊपर बनाने के लिए जो हमें ईंट भाता पत्थर जो भी कार्य आता है, सरिया वरिया, वो सब शनि है, यानी कंस्ट्रक्शन जो है वो शनि है। तो हमारी जन्म कुंडलियों में दो ग्रह शनि और मंगल अच्छे होने चाहिए। ये नहीं कि भाई सारी कुंडलियों में अच्छे होंगे, लेकिन जब हमें जरूरत है उस समय वो गोचर में हो या दशाएं अंतर्दशाएं में आने चाहिए, वो हमें देखना है। साथ में सबसे जो महत्वपूर्ण है, बहुत सारे लोग इसको इग्नोर कर देते हैं और पता ही नहीं है लोगों को कि जब काल पुरुष की कुंडली बनाई गई तो उसमें चतुर्थ भाव में जब आपके यहाँ पे चंद्रमा की राशि दी गई है तो चंद्रमा भी property का कारक बन जाता है, क्योंकि इस धरती पे पैदा होने के बाद सबसे बड़ी property हमारी माता होती है भाई, उसी से हमें सब कुछ मिलता है। आप हमेशा याद रखिए कि बहुत सारे लोग अपनी पुश्तैनी property को बेच के ही अच्छी प्रॉपर्टियां बनाते हैं, उसी से धनवान होते हैं, उसी से फैक्ट्रियां बनाते हैं, उसी से सब कुछ करते हैं। एक उदाहरण के लिए कि मान लीजिएगा आपका एक मकान है, वो गांव में पड़ा है, 5-10 लाख रुपए जितना भी है, और आपको आज एक नया मकान लेना है और आप शहर में रहते हैं, आप सोचते हैं कि यार गांव वाले मकान में अब मेरे को नहीं जाना है और आगे भविष्य में मेरे बच्चे भी वहां पे नहीं जाएंगे और मैं सोचता हूँ वो ऐसे ही पड़ा है तो मैं उसको बेच दूं, तो वो चंद्रमा है, वो माता है। पहले अपनी पुश्तैनी property लोग बेचते नहीं थे क्योंकि वो माता कहा जाता था। हम भारत को, धरती को माता कहते हैं, तो उसी प्रकार चंद्रमा property का कारक है। तो नेचुरल जो ग्रह है चंद्रमा, वो भी अच्छा होना चाहिए, तब आपकी property की डीलिंग अच्छी होगी। आप कभी भी जो अच्छे प्रॉपर्टी डीलर हैं, बहुत अच्छी property का काम करते हैं, चाहे वो इंटरनेशनल लेवल पे हो, नेशनल लेवल पे हो या आपके स्टेट लेवल पे हो, उन लोगों के चंद्रमा बहुत अच्छा होगा। तभी वो क्या है, मिनटों में, दिनों में और कुछ ही पलों में जो है वो प्रॉपर्टियों की सेलिंग और बेचना लेना सब कर लेते हैं। चंद्रमा का फर्क होता है। और उसके बाद मंगल और शनि का बलवान होना।
तो ये आपके ग्रह आ गए। अब इसके कौन कौन से भाव होते हैं। चौथा घर property का हो गया, इलेवंथ हाउस जो है लाभ घर, वो हमारी प्राप्ति का, भाई हमारी जो भी इच्छाएं हैं, डिजायर जो है, वो सारी की सारी इलेवंथ हाउस से आती है। बारहवां घर जो है वो आपका पैसा, भाई जो अगर आप खरीदोगे तो कुछ पैसा तो खर्च होगा ही, तो खर्चे का भाव है बारहवां घर, तो ये बहुत ही मजबूती है, ये आपको आना चाहिए। अगर आप लोन से कर रहे हो कि भाई हम जो है वो अपना पैसा नहीं है, हम तो सिर्फ डाउन पेमेंट देंगे, बाकी लोन से लेंगे तो सिक्स हाउस। अगर आपको दहेज में मिल रहा है, तो किसी लड़की से शादी की है तो उसके पिता ने आपको फ्लैट दे दिया, वो आपका आठवां घर। या आपके किसी रिश्तेदार के कोई बच्चा नहीं है, उसने आपके नाम पे कर दी property, वो आठवां घर। तो इस तरह से ये भाव होते हैं। अब property बनाने का और खरीदने का, चाहे जमीन हो बना मतलब खरीदना हो या घर खरीदना हो, उन दोनों के एक ही प्रिंसिपल होंगे। तो जो चतुर्थ घर है, अब हम सीधा क्या करेंगे, सीधा का सीधा फोर्थ हाउस कस्पल सब लॉर्ड पे नहीं जाएंगे, क्योंकि सबसे पहले व्यक्ति की इच्छाएं कि व्यक्ति कब बनाना चाहता है। कई बार लोग सोचते हैं कि नहीं अभी नहीं बनाएंगे, अभी हम व्यवसाय में पैसा लगाएंगे, व्यवसाय को बहुत बड़ा करेंगे उसके बाद करेंगे। कई सोचते हैं भाई हम जो है वो पच्चीस हजार रुपये ई एम आई देंगे, इससे बढ़िया है पंद्रह हजार रुपये किराए में रह जाएंगे, क्यों फालतू वेस्ट करते हैं और टेंशन भी नहीं है। तो ऐसी भी सोच होती है। वो कहाँ से आती है? लगन से। तो अगर आपके लगन का कस्पल सबलॉर्ड जो भी ग्रह बनता है, अगर वो अपने संयोगों में चार, ग्यारह और बारह दिखाता है, तो कभी ना कभी आप property के इन्वेस्टमेंट करोगे करोगे। जैसे यहाँ पे लगन का कस्पल सबलॉर्ड गुरु आया और गुरु ने यहाँ पे नौ, दस और ग्यारह बारह दिखाया, सॉरी ग्यारह नहीं है यहाँ पे, नौ, बारह और दस दिखाया, इसका मतलब आप इन्वेस्टमेंट करोगे और कभी ना कभी property बनाओगे। तो हमें इतना सा सिम्टम्स यहाँ पे मिल गया है। इसको आप पूर्ण रूप से भी देख सकते हो। जैसे गुरु जो है वो मंगल के नक्षत्र में, शनि के उप नक्षत्र में, तो यहाँ पे आप देखोगे तो दोनों जो हमारे ग्रह आ रहे हैं ये बहुत अच्छे ग्रह आ रहे हैं, तो इसका मतलब है इसका भी लाभ मिल रहा है। तो इसको भी आप ब्रीफली तरीके से देख सकते हो। अब आते हैं बात सबसे महत्वपूर्ण जो है वो फोर्थ हाउस। जब भी आप यहाँ पे देखते हो तो फोर्थ हाउस का कस्पल सब लॉर्ड यहाँ पे देखते हो, सबसे पहले यहाँ देखिए फोर्थ हाउस के सामने ई लिखा हुआ है, यानी एम्प्टी, यानी कि इस घर में कोई ग्रह नहीं है। तो इसका तात्पर्य क्या है, यहाँ एक, एक माइनस पॉइंट हो जाता है। अगर किसी व्यक्ति के चतुर्थ घर में ज्यादा से ज्यादा ग्रह होते हैं तो उसको property के लाभ रहते हैं, या तो वो property बेच देगा होगी जितनी, या वो property खरीदेगा, लेकिन होंगे जरूर उसके, तो ये इसका एक लाभ होता है। अब वो तो देखो कुंडलियों के योग होते हैं कि किस व्यक्ति की property बिकेगी किसकी रहेगी, लेकिन यहाँ पे चतुर्थ घर में ग्रह होता है उसका लाभ होता है। देखिए मैं बताता हूँ तरीके से कि आपका जो है चंद्रमा, एक तो वो कारक ग्रह बन गया property का, एक मंगल बन गया, एक शनि बन गया। एक इस घर में जो बैठा होगा वो बहुत इस स्पेशल होगा, क्योंकि वो इस घर को बार बार सिग्निफिकेट करेगा, इस घर पे चोट मारेगा। जब भी उसकी दशाएं आएगी, अंतर्दशाएं आएगी, प्रत्यंतर दशाएं आएगी, सूक्ष्म दशाएं आएगी, और जब भी कोई भी ग्रह उसके गोचर में ऊपर से निकलेगा, यानी कि वो उस समय property के उसके अंदर मन में बार बार इच्छाएं आएगी। जैसे मान लीजिए चतुर्थ घर के अंदर आपका जो है वो बुध बैठा है और बुध के ऊपर मान लीजिए शनि आ गया। जैसे अभी शनि जो है गोचर में चल रहा है यहाँ पे, दसवें घर में, और चतुर्थ घर के ऊपर बैठे हुए बुध को वो देख रहा है, तो आप कहोगे भाई मेरे को property लेनी है, property के लिए इन्वेस्टमेंट करोगे, उधर उधर स्कीमें देखोगे, पैसा नहीं है तो भी आप जुगाड़ करोगे या देखते रहोगे इधर उधर कुछ भी तरह से प्लान बनाते रहोगे, और या फिर इन्वेस्टमेंट के लिए खर्चा पैसा बनाते रहोगे। वो कहाँ से आया? वो आया चतुर्थ घर के अंदर बैठे हुए ग्रह से। तो एक प्लस पॉइंट मिलता है। अगर यहाँ पे एक से ज्यादा ग्रह हैं तो उनके हमें लाभ मिलेंगे, तो हमें ये प्रॉफिट मिलता है। तो आपको ये देखना है कि चतुर्थ घर में कौन से ग्रह बैठे हैं, उनको भी हमें आंकलन में लेना है, उनसे हमें कितने। हम जब KP astrology करते हैं या वैदिक ज्योतिष करते हैं, हम सीधा एक ही मिनट में इसका फलादेश मत करें, नहीं तो आपके फलादेश सही नहीं होंगे। आप कहोगे केपी में गुरुजी रिजल्ट नहीं आते हैं। अरे रिजल्ट कैसे आएंगे, आपने एक्सपीरियंस यूज नहीं किया। तो मैं जब वीडियो बना रहा हूं तो ये वीडियो जब इतना लंबा हो सकता है तो हम सीखने वाले कितने लंबे कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पे सीखना है हर दिन हर समय कुछ ना कुछ, हर जन्म कुंडली से। तो आपने ये देखा कि भाई 4th house के अंदर कोई ग्रह नहीं है, अगर होता तो हमें लाभ मिलता। तो यहाँ पे आपने देखा कि 4th house का कस्पल सबलॉर्ड बुध बना है। अब बुध को देखिए कि वो क्या नेचुरल जो सिग्निफिकेटर ग्रह हैं, यानी कि मंगल और शनि से एक संबंध बना रहे हैं नहीं बना रहे हैं, और चंद्रमा कुंडली में कैसा है। जैसे इस जन्म कुंडली में चंद्रमा चतुर्थ घर का मालिक पांचवें घर में बैठा, बहुत अच्छा बैठा, कह सकते हो कि संतान, पहली संतान हुई आपको property मिल गई, आपने property ले ली, जमीन ले ली, आपको लाभ हो गया, तो ये भी फायदा हो गया कि पुत्री हुई, लक्ष्मी हुई, लक्ष्मी आई और मजा कर दिया। अब आपने देखा कि भाई 4th house का जो कस्पल सबलॉर्ड बुध है वो आपका यहाँ पे मंगल के साथ है। मंगल नेचुरल सिग्निफिकेटर है तो एक अच्छा रिजल्ट देगा, और छठे घर में बैठा है। अब मंगल और बुध दोनों के अंदर डिग्री का कितना अंतराल है। चंद्रमा, मंगल जो है वो चंद्रमा के नक्षत्र में है और बुध जो है वो आपका मंगल के नक्षत्र में। तो बुध मंगल के नक्षत्र में होने से मंगल के साथ इसका एक लिंक बन गया है। तो हम ये कह सकते हैं कि धीरे धीरे आप लिंक बनाते जाओ। आप जब भी फलादेश करते हो तो आप 10 नंबर बना लीजिए, 1 से लेकर 10 तक या 5 तक या जितने भी हो आपके, उसमें आप प्लस प्लस गिनते जाओ, माइनस माइनस गिनते जाओ, आप फलादेश के करीब पहुंच जाओगे। तो आपने देखा कि पहले हमने एक प्लस पॉइंट लिया था गुरु से, दूसरा हमने चंद्रमा से ले लिया, तीसरा हमने बुध के मंगल की नक्षत्र में और इसके साथ युति से ले लिया। अब बुध क्या दिखा रहा है? बुध यहां पे दिखा रहा है छठा, तीसरा और छठा, तीसरा घर, ये तो property नुकसान का दिखा रहा है, बेचने का, तो ये तो हमें अच्छा नहीं रिजल्ट दे रहा। बुध जो है वो मंगल के नक्षत्र में, शनि के उप नक्षत्र में, तो ये भी हमें लाभ मिल रहा है कि भाई यहाँ दोनों अच्छे परिणाम दे रहे हैं। अब इसमें आप बुध को पूर्ण रूप से खोलिए, बुध अनटानेंटेड और है, यानी कि बुध जो है वो तीसरे और छठे घर के परिणाम देगा, यानी कि लोन से भी छठा घर आ गया तो लोन हमें मिल जाएगा, हमें लोन में लाभ होगा। अब हमें देखना है इसमें कि हमें बुध के द्वारा property मिलने के योग बनते हैं या नहीं बनते। बुध यहाँ पे जो है वो 6, 6, 1, 8 और 3 और 6 के योग बनते हैं कि हमें यहाँ पे property लोन पे मिले या फिर जो है वो कोई ना कोई हमारा जो रिलेटिव या हमें दहेज में कुछ ना कुछ सपोर्ट मिले। ये आपके दो तरह से हो सकता है। जैसे आपके ससुराल वाले काफ़ी अच्छे पैसे वाले हैं तो आपके पास इतना पैसा नहीं होता, वो आपको डाउन पेमेंट दे के या कैसे भी आपको property दिलाने के सहयोग में ला सकते हैं। तो यहाँ पे ये आठ नंबर जो आ रहा है इसका एक प्रॉपर है। अब बुध जो है वो मंगल के नक्षत्र में था और आपके शनि के उप नक्षत्र में था, तो मंगल जो है यहाँ पे पांच छह चार दिखा रहा है, तो यानी कि चौथा घर हमें मिल गया है। बहुत अच्छा सिम्टम्स हमें मिल गया है। इसके बाद शनि को देखा तो शनि में भी हमें चौथा घर और लाभ घर मिल गया है, तो हम कह सकते हैं कि भाई property तो बनेगी। तो इसका मतलब क्या कह सकते हो कि इसको जो पैसा है वो या तो कोई अंकल है, कोई आंटी है, या इसके कोई भी रिलेटिव मामा पक्ष हो या कोई भी ससुराल वाले हो, वो गिफ्ट के तौर पे या सपोर्ट के तौर पे इसको ये जो आठ नंबर है वो देंगे, यानी कि एक डाउन पेमेंट कह सकते हो या सहयोग देंगे। उसके बाद जो है वो लोन लेगा, छह नंबर आ रहा है इसलिए, और इसके बाद ये property बना लेगा। तो ये चार ग्यारह बारह के इस तरह से सहयोग है। अब आप कहोगे चार ग्यारह बारह तो है ही नहीं इसमें, तो गुरुजी चार ग्यारह बारह एकदम एग्जैक्ट कहीं नहीं मिलता आपको। यही सबसे बड़ी गड़बड़ होती है KP astrology करने वालों में, वो सिर्फ सटीक कॉम्बिनेशन ढूंढते रहते हैं। अरे सटीक नहीं आएंगे, हर कुंडली अलग है, हर व्यक्ति की अलग है, हर चीज अलग है। जैसे कहते हैं ना कि भाई दो व्यक्तियों के फिंगरप्रिंट एक जैसे नहीं होते, तो उसी प्रकार डीएनए एक जैसा नहीं होता, तो उसी प्रकार कुंडलियां भी एक जैसी नहीं हो सकती, उनमें भी कुछ ना कुछ अलग होगा। तो इसीलिए आपको यहाँ पे इस तरह का योग बना। अब property का हमने संयोग देख लिया कि भाई हाँ प्रोमिसेस तो है, property तो बनेगी। अब कब बनेगी भाई, वो कब बनेगी उसको देखना है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, चार ग्यारह बारह वाले जो घर हैं उनको आपको देखना पड़ेगा कि उनके सामने जो ग्रह हैं कौन कौन से। अब चौथे घर के सामने सूर्य है, मंगल है, शनि है और चंद्रमा है। तो यहाँ पे तीनों ही घर देखिए आप, तीनों ही जो ग्रह थे हमारे, जो मेन जो ग्रह थे वो तीनों के तीनों आ रहे हैं। बहुत अच्छा। तो इनकी दशा अंतर्दशा में property बनने के योग बनेंगे। अब चार के बाद ग्यारह आ गए, यहाँ पे देखिए ग्यारहवें घर, ग्यारहवें घर के ठीक सामने हमारे केतु बैठा है और शनि बैठा है। शनि हमारे जो मजबूती से दो बार आ गए, ये लाभ मिला। बारहवें घर के ठीक सामने जो है वो आपका गुरु और शुक्र है। तो हमें यहाँ पे शनि का अंतर्दशा फायदा देती है, साथ में हमें गुरु शुक्र इनमें। तो अब जैसे जातक की जो भी उम्र का पड़ाव चल रहा है, देखिए जब भी फलादेश करते हो तो देश काल और रीति के अनुकूल फलादेश जरूर करें। ऐसे नहीं कि आपने एक बच्चे को देखा और बच्चे कह दिया भाई हाँ दो साल बाद तेरी तो शनि की दशा आ रही है, दो साल बाद property बन जाएगी। बन सकती है, वो उसके बाप को बनेगी, उसके माता को बनेगी।
ये भी एक योग है, समझना चाहिए। तो यहाँ पे आप देखिए, अब जैसे कोई बच्चा जन्म लिया, उसके दो साल बाद वो जो है वो आपके पिताजी गाड़ी लेके आ गए या घर बना लिया, तो वो आप ही का भाग्य था, तो आपको मिला कि आपके पिताजी ने गाड़ी बनाई या घर बनाया, तो वो आपको मिलना था। तो उसी प्रकार आपको दशाओं में देखना है। तो जैसे कि हम एक नॉर्मल व्यक्ति के देखते हैं तो तीस या पैंतीस वर्ष की आयु के उपरांत देखते हैं। जैसे इस कुंडली को अगर हम टारगेट लेके चलते हैं तो मान लीजिए कि आपके दो हज़ार तैंतीस में जो है वो चंद्रमा की दशा चलेगी। चंद्रमा हमारे जो है वो चतुर्थ घर का सिग्निफिकेटर है, तो हम ये कह सकते हैं कि चंद्रमा में हमें लाभ होगा। अब चंद्रमा में जब शनि आएगा तो दो हज़ार तैंतीस के बाद जब सैंतीस आता है तो हमें property के योग बन जाएंगे। ये हमें निकालना पड़ता है रूलिंग प्लेनेट के हिसाब से। जिस समय हम कुंडली की कास्टिंग कर रहे हैं उस समय के रूलिंग प्लेनेट कौन से हैं, उनको हम इन ग्रहों से कनेक्ट करेंगे और कनेक्ट करके हम ये देख लेंगे कि भाई जातक की कौन सी दशाओं में रिजल्ट अच्छे आते हैं। तो आपको रूलिंग प्लेनेट के अनुकूल देख लेना है कि आपके जो चतुर्थ घर के सामने बैठे वाले ग्रह जो हैं, या सूर्य, मंगल और शनि, चंद्रमा, जैसे यहाँ पे आपने देखा कि मंगल दो हज़ार चौंतीस में आ रहा है, वो रूलिंग प्लेनेट में बहुत मजबूत हो रहा है और हमें उसका फायदा मिल रहा है। और मंगल जो जन्म कुंडली में बैठा है छठे घर में कन्या राशि में, उसके ऊपर गोचर हो गया शनि का, मान लीजिए जन्म गोचर कुंडली के अंदर, तो हमें उसका लाभ मिल जाएगा। तो वो भी हमें यहाँ पे फर्क पड़ता है लाभ का। तो उस हिसाब से आप क्या कर सकते हो, जैसे यहाँ पे देखा हमने ट्रांजिट चार्ट है, अब मान लीजिए कि हमने देखा दो हज़ार चौंतीस, तो हमने यहाँ पे दो हज़ार चौंतीस लगा दिया, अप्रैल दो हज़ार चौंतीस। अब अप्रैल दो हज़ार चौंतीस में शनि महाराज कहाँ होंगे? मिथुन राशि में होंगे, यानी कि यहाँ पे होंगे एक दो तीन। तो यहाँ पे चंद्रमा पे दृष्टि डालेंगे, तो चंद्रमा पे दृष्टि डालेंगे तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि भाई मंगल पे दृष्टि नहीं आ रही। तो मान लीजिए कि चंद्रमा के पीरियड में ही हमने देख लिया कि दो हज़ार तैंतीस में क्या दो हज़ार तैंतीस जून में लाभ हो सकता है, तो यहाँ पे भी हमें लाभ हो सकता है। तो यहाँ पे मान लीजिए हम तैंतीस कर लेते हैं, तो दो हज़ार तैंतीस के अंदर हमें देखना है कि भाई शनि जो है वो हमारा यहाँ पे ही चल रहा है, यानी कि मिथुन राशि में। तो मिथुन राशि में इसके चल रहा है, तो एक दो और तीन, तो तीसरी दृष्टि देखती है पांच घर पे, तो हम कह सकते हैं कि भाई दो हज़ार तैंतीस में चंद्रमा में चंद्रमा चलेगा तो आपके कोई जमीन लेने का या property खरीदने का योग बन सकता है। और रूलिंग प्लेनेट में वो अगर चंद्रमा भी आ रहा है और मजबूती से आ रहा है तो हम कह सकते हैं कि हमें चंद्रमा मिल सकता है। नहीं तो हम मंगल को देखता है तो मंगल के हो सकते हैं, या जैसे मंगल मान लीजिए चतुर्थ घर में आएगा, यानी शनि चतुर्थ घर में गोचर करता हुआ आएगा, उसके यहाँ से तीसरी दृष्टि से देख लेगा तो आपको लाभ हो जाएगा। तो इस तरह से आपको क्या करना है कि गोचर को भी इसमें सम्मिलित करना है, साथ में आपको जो है वो आपको करना होगा यहाँ पे रूलिंग प्लैनेट्स को भी, और मेन जो है वो आपको प्रोमिसेस निकाल लेने हैं, और उसके बाद चार, ग्यारह और बारह ग्रहों के चलने वाली दशाएं हैं और निकटतम जो आने वाली दशाएं हैं उनको देख के और आइडिया लगा सकते हैं। ये आपको थोड़ा सा अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से और देश, काल और रीति और व्यक्ति जो है वो किस तरह का योग्य है और किस तरह का कार्य करना चाहता है, उस हिसाब से आप देख के उसका आइडिया लगाएं तो आपको लाभ मिलेगा। तो इस तरह से हमने संपत्ति जो, इस तरह से हमने property खरीदने का योग देखा, इसी तरीके से हमें बेचने का योग देखना है कि हमारा जो लग्न है, यानी कि जो लग्न का कस्पल सबलॉर्ड है वो हमें property बेच रहा है या नहीं बेच रहा है। तो लग्न का कस्पल सबलॉर्ड जैसे जुपिटर बना, तो जुपिटर यहाँ पे 10 दिखा रहा है, तो हम property बेच सकते हैं। हमारे पास जो भी property होगी वो हम बेच के नई property लेने के योग आ सकते हैं, या किसी भी कारणवश हम property बेच सकते हैं। तो यहाँ पे लग्न इसकी शंका पूरी दिखा रहा है। अब चतुर्थ घर जो है वो दिखाएगा। चतुर्थ घर के ठीक सामने हमारे यहाँ पे बुध आ रहा है। बुध जो है वो यहाँ पे 3 के योग दिखा रहा है। तो हम ये कह सकते हैं कि हमारी property जो है वो आराम से हम बेच सकते हैं और नई खरीद सकते हैं। यानी कि आपका 4th house का कस्पल सबलॉर्ड हमें खरीदने और बेचने के दोनों के संयोग दिखा रहा है। तो बेचने वाले समय में यानी खरीदने वाले समय में हमने जो है वो 4, 11 और 12 के सिग्निफिकेटर ग्रहों को देखा, और हमें जब बेचना है तो हमें जो है वो तीसरे, पांचवें और आपके 10वें घर के सिग्निफिकेटरों को देखना है। तो यानी कि तीसरे घर के सामने कौन बैठा है? बुध। तो बुध की अंतर्दशा प्रत्यंतरदशा में property बिकने के योग बनेंगे, और उसके अंदर जो है हमें पांचवें घर के ठीक सामने जैसे सूर्य, मंगल, शनि बैठा है, तो इनमें भी हमें योग बनेंगे। यानी कि हम ऐसा हो सकता है कि हमें अच्छी property मिल रही है तो हम क्या करेंगे, अपनी गांव वाली या हमारी जो छोटा घर है, मान लीजिए हमने पहले छोटा घर लिया था, अब हम बड़ा ले रहे हैं परिवार के हिसाब से, तो जो छोटे वाली property है वो बेच के बड़ी वाली ले लें योग में है, तो हमें वो उसी समय में उसी अंतर्दशा में उसका लाभ मिल जाएगा। तो इस तरह से आप जो है वो property लेने और बेचने का दोनों का संयोग देख सकते हैं। बेचने के समय में आपको प्रत्यंतरी इसमें सबसे बड़ा होता है अंतर्दशा के बाद आने वाला प्रत्यंतरदशा, यानी जो 1 महीने, 2 महीने की, 2.5 महीने की, 3-3 महीने की चलती है, कई बार 15-20 दिन की भी होती है। तो वो अगर राहु केतु की होती है तो उसमें या शनि में भी property बिकने के योग आते हैं। राहु केतु से बचें, राहु केतु के अंदर बेची हुई property शुभ फल नहीं देती, तो उससे कोशिश ये करें कि राहु केतु में न बेच के मंगल और शनि में बेचें या गुरु में बेचें, तो आपको वो property लाभ भी देती है। तो इस तरह से जो है वो आप अपने परिणामों को आकलन लें। तो आज का ये जो वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताएं। इस वीडियो के माध्यम से हमने जो है वो property कैसे खरीदी जाती है, कैसे बेची जाती है, उसके सारे प्रिंसिपल बताएं। और कुछ रह जाता है तो आने वाले समय में हम जो हैं वो इनके फलादेश किए हुए हैं, यानी कि जो केस स्टडीज़ होते हैं वो भी आपके साथ शेयर किए जाएंगे, तो उनसे भी आपको लाभ मिलेगा। तो धन्यवाद दोस्तों।